दोस्तों, रंग बिरंगी तितलियां आस्मान में उड़ते हुए बहुत खुपसूरत दिखती हैं। ये कभी फूल पत्तियों पर बैड़ जाती हैं या कभी खूले आस्मान की सैर करती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तितलियां जिंदगी की पहचान होती हैं। हर महिने को दर्शाने वाली एक अनोखी तितली होती है। पुरी दुनिया में तितलियों को आशा और बदलाव की पहचान माना जाता है। कुछ दितलियां खास होती हैं क्योंकि ये हमारी जिन्दगी पेवहार और करेक्टर से चूड़ी कुछ ऐसी बातें सामने लाती हैं जिसके बारे में हमें भी नहीं पता होता। आप इन में से अपने जन्म दिन के महिने वाली तितलियों चुनिये और अपने अंदर छिपी हर बात चानिये। जन्वरी, आप उदार दिल वाले हैं, आप बेहत दूस्तान स्वाभाव के होते हैं, सभी आपके आशावादी और सकारत्मक रविये की तारीफ करते हैं, आप एक तितलिक की तरह सुन्दर और आजाद हैं, आप अपने आसपास की सभी लोगों को खुश रखते हैं, आप तरफ खीचे चले आते हैं, फरवरी, परवरी में जनमें लोग इतने प्रवावशाली होते हैं कि जब वो भीड से भरे किसी कमरे में प्रवेश करते हैं तो सारी नजरे उन्हीं पर टिक जाती हैं, आपका आत्मे विस्वास इतना जोरदार होता है कि कोई भी आपसे नजरे नहीं हटा पाता सभी का ध्यान आप पर ही रहता है लोग आपके आत्म विश्वास से इतने प्रभावित होते हैं कि कोई अगर आपका दोस्त नहीं भी है तो भी आपको पसंद करने लगता है मार्च आपको बले ही मुश्किल परिस्तियों से निकलना नहीं आता हो लेकिन आप कभी हार नहीं मानते और यही वैक्तित्व आपको हमेशा जित की तरब बढ़ाता है आपकी मन की आवाज आपको आगे ले चाती है, आप द्रण रिष्चय वैक्तित्व के मालिक हैं, आप जिंदगी को बेहद खुशनुमा तरीके सचीने में विश्वास रखते हैं अपरेल, आप बेहद भावक इनसान हैं और आप कभी भी अपनी इस चीच को छीपाते नहीं हैं, लोग आपकी इस खासियत की सराहना करते हैं और इसी वज़त से आपको प्यार भी करते हैं, आप भले ही इस बात पर भरोसा ना करना चाहें लेकिन ये सच है, आप दुनिया को अपने शान्त स्वभाव से एक बहतर जगह बना सकते हैं, मई, आप वास्तों में एक अद्भूत इनसान हैं, आपकी संपूर्ण च्छवे कभी कभी दूसरों को डराती है, जो आपको जानते हैं वो आपके उसी रूप से प्यार करते हैं, जैसे आप हैं, आप रौबदार व्यक्तित्व के मालिक हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप में गहराई नहीं है, आप अपने परिवार और दोस्तों की मदद के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, जून में जन्में लोग अपने शान्त सोभाव के लिए जाने जाते हैं, आप बेहत नाजुक इनसान हैं, आप लोगों की छिपी क्षाओं के बारे में आसानी से पता लगा सकते हैं, आप से जुड़ी एक बहुत जरूरी बात ये है कि आप बहुत ही अच्छे पार्टनर साबित होंगे और ये बात आपको कभी नहीं भूलनी चाहिए, जुलाई, आपका निडर अंदर भावकता कुट-कुट कर भरी है, लेकिन आप कम ही इसे दिखाते हैं, आप अपने आसपास के लोगों के बीच बहुत अच्छी और आदर भरी छवी रखते हैं, दुनिया बहुत अच्छी हो जाए अगर ये आपके जिसे लोगों से भर जाए, अगस्त इस महिन में पैदा हुए लोग अपनी मानदारी के लिए जाने जाते हैं, आप जिस तरह से अपनी गल्ती माल लेते हैं, वैसा बहुत कम ही लोग कर पाते हैं, आप लोगों का भरोसा पल भर में ही चित लेते हैं, आपको भीड में भी अलग पहचान अच्छी लगती है सितंबर आपके अंदर किसी भी चीज को जानने की जिग्यासा होती है आप में सोचने की छमता अद्भूत है आप खुली आँखों से सपने देखने वाले हैं अगर आपके पास कोई प्लान नहीं है तो भी आपको पता होता है कि आपको किस दिशा में आगे बढ़ना है और कैसे अपनी मंजिल तक पहुचना है लोग आपकी इसी खासियत की तारिफ करते हैं और आपके पीछे पीछे चलना चाहते हैं आप ओ शक्स हैं जो किसी भी मुश्किल का अपनी उर्जा और दुड़निश्य से सामना कर सकते हैं मुश्किल हालात में आप इस तरह से सब कुछ मैनेज करते हैं कि आपकी जिंदिगी पर इसका कोई असर ना पड़ सके आप उदार दिल के मालिक हैं और हमेशा जरुरत मंद लोगों की मदद करना चाहते हैं आप बेहत मददगार और बेहत सचेत रहने वाले शक्स हैं आपको चौकनना रहने की जरुरत है क्योंकि हर शक्स आपकी इस खास्यत की तारीफ नहीं करेगा नवंबर आपके दिमाग में हमेशा कोई न कोई आईडिया रहता है आप अपने आसपास मौजूद लोगों को गहनता से जानते और परकते हैं हर को ये नहीं समझ सकता कि आप अपनी तरह से जिन्दिगी जिने में विश्वास रखते हैं आपका दिमाग भले ही आसमान पर रहता हूँ लेकिन आप जमीन पर हमेशा अपने पैर जमाय रखते हैं आप उस वेक्तित्व के मालिक हैं जो आपको जिन्दिगी में बहुत आगे लेकर जाएगा लेकिन आपके बारे में खास बात यह है कि आप कभी भी थोड़े में खुश नहीं होंगे आप जिन्दिगी से हमेशा कुछ और की आशा करेंगे आप बहुत भाव के शक्स हैं लेकिन आप कभी इसे छिपाते नहीं आप कभी अपनी भावनाओं को छिपाते नहीं हैं क्योंकि आप अपनी गलतियों को हमेशा मानने में यकिन रखते हैं लोग आपकी इसी वैक्तित्व की सराहना करते हैं। दोस्तों कैसी लगी ये जानकारी आप हमें जरूर बताएं और अपने दोस्तों और समंधिव के साथ इस वीडियो को शेयर अवश्य करें। इस वीडियो में बसतना ही अगली वीडियो मैं आपसे फिर मिलूँगा। तब कर दोस्तों कर दोस्तों करें।